करता हूं। तो कैसे हैं आप सभी? चलिए फटाफट जुड़ जाएंगे। क्या मैं लाइव हूं? एक बार जरा कमेंट करके बताएं क्या मैं लाइव हूं आप सभी के साथ। हेलो एवरीवन, क्या मैं लाइव आ चुका हूं आप सभी के बीच? बिल्कुल। चलिए हेलो एवरीवन, चलिए तो फटाफट जुड़ जाएंगे सारे बच्चे। Abhishek Pandey, Sojo, good afternoon sir. चलिए very good very good very good, आ जाएं, जुड़ जाएं सारे। हाँ जी चलिए, तो लाइव हूँ आप सभी के साथ और आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। और आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, इस्तकबाल है मेरी शानदार सी क्लास में। तो कैसे हैं आप सभी? चलो आज वही पहला सवाल आप सभी के सामने निकल के आ रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके जरा इसका उत्तर बताइए कि उत्तर क्या होगा। जरा मुझे इसका उत्तर आप दे दें, जरा उत्तर दे दें इसका कि क्या होगा सर इसका आपका आंसर। एक बार आते हैं इस क्वेश्चन पे और इस क्वेश्चन के बारे में जरा सा पढ़ते हैं, देखते हैं कि क्या सर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि डेंगू मच्छर द्वारा संचारित प्रोटोजोआ रोग है। पहली बात तो ये देखते हैं सर, प्रत्येक नेत्रगुहा पीड़ा डेंगू का लक्षण नहीं है, देखते हैं सर इसको भी। नेक्स्ट की त्वचा पट्टिका नाक से रक्त स्राव डेंगू के कुछ लक्षण हैं। इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही है, इस पर आपको विचार करना है और बताना है। जरा एक बार जुड़ जाओ और एक बार दबाकर सारे बच्चे शेयर कर दोगे इस सेशन को। तो कैसे हैं आप सभी, क्या है हालचाल आप सभी के, और हमारी आपकी मुलाकात हो रही है काफी दिनों बाद, तो कैसे हैं आप सभी? आ जाओ सारे। Hello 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 everyone, क्या हालचाल? आ जाओ। देखो सर क्या कह रहा है सर, देखो जो आपका डेंगू है, डेंगू पहली बात तो सर प्रोटोजोआ से नहीं होता। प्रोटोजोआ से क्या होता है सर? तो प्रोटोजोआ से आपका एक रोग होता है जिसका नाम है क्या, तो जिसका नाम है मलेरिया। प्रोटोजोआ से कौन सा रोग होता है सर? तो प्रोटोजोआ से आपका मलेरिया नामक रोग होता है। तो डेंगू किससे होता है? तो आप सभी को पता है सर डेंगू जो रोग है यह वायरस से होने वाला रोग है। वहीं पर प्रत्येक नेत्रगुहा पीड़ा डेंगू का लक्षण नहीं है, ये बात बिल्कुल सही कह रहा है कि प्रत्येक नेत्रगुहा डेंगू का लक्षण नहीं है, बिल्कुल सही बात है। और त्वचा पित्तिका नाक से रक्त स्राव डेंगू के कुछ लक्षण है, और ये बात भी गलत है, ये बात भी गलत है। मतलब कौन सी बात सिर्फ यहाँ पे सही साबित हो रही है कि जो आपका ऑप्शन नंबर 2 है, जो कि आपको सर क्या, जो कि आपका ऑप्शन 2 है, जो कि ऑप्शन 3 है, इसमें आपके क्वेश्चन में वो आपका बिल्कुल सही जवाब है कि 2 ओनली, केवल 2 आपका बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। बोलो हाँ या ना? ओनली 3 आपकी क्लास को बहुत मिस किए sir. How are you sir? I am good. Ankush Gupta, hello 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 hello, सभी का स्वागत है, सभी का हार्दिक अभिनंदन, इस्तकबाल करता हूं मैं अपने क्लास में। तो कैसे हैं आप सभी, है ना? तुमने क्या मिस किया जितना हमने तुम्हें मिस किया है ना बच्चों। आ जाओ आज भाई अगले सवाल बढ़ते हैं और नेक्स्ट सवाल क्या कहता है कि शरीर के जोड़ों में गठिया रोग निम्नलिखित में से किसके जमाव के कारण होता है। आप सभी जरा इस क्वेश्चन का उत्तर दे दो हमें कि जो गठिया का रोग है वो किसके जमाव से होता है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ सर। वो गठिया रोग, गठिया क्या होता है सर? आपका होता है ये क्या, तो आर्थराइटिस। आर्थराइटिस जिसमें क्या घुटनों में कुछ जमा हो जाता है जिससे घुटना कार्य करना बंद कर देता है, और जब घुटना कार्य करना बंद करता है तो यहाँ पर बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं। तो जरा मुझे बता दो कि जो आर्थराइटिस है उसमें हमारे घुटनों में क्या जमा होता है या हमारे जॉइंट्स हैं, जॉइंट्स आप सभी जानते हो, आपको कितने प्रकार के जॉइंट्स मैंने पढ़ा रखे हैं। तो जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि क्या होता है उस रोग में, जल्दी मुझे इसका आंसर कर दें फटाफट फटाफट जुड़ जाएंगे। Queen Ali, uric acid, Geeta Kumari, Jaya Rai, Yadav, Ankush Gupta, हाय बड़ा सता मुझे। अच्छा जी चलिए देखते हैं सर क्या होगा इसका जवाब। इसका जवाब होगा यूरिक एसिड। अब ये जो यूरिक एसिड है आपका कहां से बनेगा सर? बॉडी में होता है अमोनिया, अमोनिया टूटता है किस में? यूरिया में, और यूरिया आता है यूरिक एसिड में। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका option number 2 is the correct answer for this question. इस बात को आप याद रखेंगे हमेशा हमेशा हमेशा। यूरिया क्या है? तो यूरिया एक प्रकार का उत्सर्जी पदार्थ है, उत्सर्जी पदार्थ है मानव शरीर का। क्या है ये? तो यह एक उत्सर्जी पदार्थ है और इसके रूप में मानव उत्सर्जन की प्रक्रिया को करता है। आप सभी पता है एल्ब्यूमिन अंडे में मौजूद होता है, जबकि कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने से हार्ट अटैक के चांसेस हो जाते हैं। इस बात को आप सारे याद रखोगे। नेक्स्ट सवाल देखो, नेक्स्ट सवाल क्या कहता है कि मलेरिया के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है। अभी हमने मलेरिया के बारे में देखा कि मलेरिया किससे होता है? प्रोटोजोआ। किसके काटने से? फीमेल एनाफिलिस मच्छर के ऊपर निवास करता है प्लाज्मोडियम। अगर वह हमारी बॉडी में एंटर करता है तो हमें कौन सा रोग होता है? तो हमें रोग होता है मलेरिया। और जरा मुझे बता दो, जरा मुझे बता दो कि इसमें से मलेरिया का लक्षण कौन सा नहीं है? नहीं है क्या यह परोपजीवी कीट द्वारा पैदा की जाने वाली बीमारी है? बिल्कुल सही बात है भैया, प्लाज्मोडियम अगर आपकी बॉडी में एंटर करेगा तो यह रोग हो जाएगा। यह मच्छरों में द्वारा फैलाई जाती है, बिल्कुल सही बात है। यह दलदली क्षेत्रों में अधिकतर होती है, यह बात इसके बारे में बिल्कुल बिल्कुल गलत कही जा रही है। इसके इलाज के लिए क्लोरोक्वीन का प्रयोग करते हैं। पहले सिनकोना की छाल से कुनैन दवा का प्रयोग करते थे। किसका? तो सिनकोना की छाल का प्रयोग करते थे कुनैन दवा के लिए, लेकिन अब उसको अपडेट किया गया और अब लाया गया किसका? तो क्लोरोक्वीन, जो कि एक एंटीबायोटिक प्रकार की दवा है। तो इसमें से जो आपका रॉन्ग ऑप्शन निकल के आता है वो क्या निकल के आता है? तो आपका ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे रॉन्ग निकल के आता है। और कहाँ है सारे? Jyoti Singh, Abhijit Pandey, Sojo, Vivek Yadav, Jyoti, Jaya Rai, everyone is given the correct answer. यह परोपजीवी कीट कौन सा कीट होता है भैया? तो आपका होता है मच्छर मादा एनाफिलिस, और उस पर निवास करता है कौन? तो प्लाज्मोडियम, जिससे यह रोग देखने को मिलता है। नेक्स्ट सवाल देखो, नेक्स्ट सवाल आपसे क्या कहता है कि जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता कि उसे कब भोजन करना रोक देना चाहिए। भैया हम ही हैं, हमको लगी भूख, हम खाना खाने बैठे और खाना खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, पता ही नहीं कि हमें कब रोकना है, और हम खाए जा रहे हैं, अजी खाने की हद तक खाए जा रहे हैं, तो भरपेट खाए जा रहे हैं। तो उसमें से मुझे कौन सा रोग है? क्या मैं मधुमेह से पीड़ित हूँ, या मैं हाइपर से पीड़ित हूं, या मैं एनोरेक्सिया नर्वोसा से पीड़ित हूं, या मैं बुलिमिया नाम के रोग से पीड़ित हूं? जरा मुझे बताओ, जरा मुझे इस सवाल का एक बढ़िया सा आंसर कर दो मेरे लाडलो। ज्योति गुप्ता कहाँ है इस टाइम? तीसरा तो ध्यान ही नहीं गया ए एंड सी में कोई। सर याद रखेंगे कि देखो सर यहाँ पे दो रोग आपको देखने को मिलेंगे, एक बुलिमिया और एक कौन सा, एक आपको देखने को मिल जाएगा एनोरेक्सिया नर्वोसा। तो याद रखेंगे एनोरेक्सिया नर्वोसा में यह होता है कि क्या कि व्यक्ति को यह नहीं पता चलता कि उसे खाना कब खाना है।
कब खाना है, कब खाना है यह मालूम नहीं चलता, किस रोग में? तो आपके एनोरेक्सिया नर्वोसा में। जबकि बुलिमिया में क्या होता है, तो मनुष्य यह नहीं समझ पाता कि उसे भोजन करना कब रोक देना चाहिए, किस प्रकार के रोग में। तो नाम का जो रोग है उसमें यह देखने को मिलता है एनोरेक्सिया नर्वोसा, एनोरेक्सिया नर्वोसा। चलिए गीता कुमारी, देखो इन दोनों में बहुत कंफ्यूजन होती है, बुलिमिया और एनोरेक्सिया नर्वोसा में, इस बात को आप रखोगे। नेक्स्ट सवाल देखो, नेक्स्ट सवाल क्या कहता है मेरे लाडलो, आ जाओ कि भारत में मलेरिया 65% रोगियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी है? तो आपको मैंने कितनी बार बताया कि सर पी काल्सीपेरम, पी काल्सीपेरम आपके लिए उत्तरदायी है किसके लिए? तो आप याद रखोगे मलेरिया के लिए। परजीवी, सर परजीवी के बारे में बार बार सवाल आ रहा है सर, परजीवी, परजीवी क्या होते हैं? जो दूसरे की बॉडी पर निवास करते हैं, जीवित शरीर पर। किस पर सर? देखो जीवित शरीर पर निवास करेंगे, जीवित शरीर पर निवास करेंगे और उन्हें क्या कर देंगे, और उन्हें रोगों को करेंगे, रोग करेंगे। तो यह क्या होते हैं? यह परजीवी होते हैं। कौन सा परजीवी याद रखोगे? आपका प्लाज्मोडियम परजीवी। कौन सा परजीवी मेरे लाडलों? लाडलों प्लाज्मोडियम नाम का परजीवी किस पर निवास करता है? तो आप सभी को पता है कि मादा एनाफिलिस पर निवास करता है। ठीक है, आंसर हो जाएगा P falciparum. Next, Sonam Kumari Sharma, जू खटमल, क्वीन अलीसा, बहुत ही शानदार कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है। सर देखो अनुवांशिक रोगों की बात कर रहा है, क्या कह रहा है सर? अनुवांशिक रोग है कौन सा? Haemophilia, genetic disorder. अब ये जेनेटिक डिसऑर्डर के लिए आप सभी को मैंने एक ट्रिक भी याद करा रखी है, तो जरा मुझे इसका जवाब दे दो कि हीमोफीलिया क्या है। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जो कि किससे होता है, जरा मुझे इसका आंसर कर दोगे सारे मिलकर। हीमोफीलिया, हीमोफीलिया क्या है? सुनो मेरी बात सर, इसमें क्या होता है सर देखो जिसका वहन, पहले तो ये पूछा है, पहले इस सवाल को देखेंगे, इसके बाद इसकी डिटेल देखते हैं। डिटेल क्या कहता है सर, एक ट्रिक होती है याद रखेंगे, वही वही क्लिप, वही क्लिप, वही डॉट, वही वही डॉट। ट्रिक है किसकी? तो यह अनुवांशिक रोगों की ये ट्रिक है। व से हो जाएगा वर्णांधता, ही से हो जाएगा हीमोफीलिया, क्ली से हो जाएगा क्लिनफेल्टर सिंड्रोम, प से हो जाएगा पटाउ सिंड्रोम, वही रहेगा साइलेंट, डा से होगा डाउन सिंड्रोम, ट से होगा टर्नर सिंड्रोम, और यह हो जाएंगे अनुवांशिक रोग। और याद रखेंगे जिसका वहन कौन करता है, तो स्त्रियां इसका वहन करती हैं, और यह प्रकट पुरुषों में होता है। किसमें प्रकट होगा? तो याद रखोगे कि यह प्रकट होगा पुरुषों में, क्योंकि हमारे पास होते हैं क्रोमोसोम। कौन से? एक होगा RXC। RXC के बारे में मैंने आपको बता भी रखा है कि रेसेसिव, ये होता है रेसेसिव किसमें? तो महिलाओं में दो X chromosome होते हैं, जहां पे ये जो X हो जाता है वो रेसेसिव हो जाता है, लेकिन जैसे पुरुषों में जाएगा वहां पे एक X होगा, एक Y होगा, तो X वाला हो जाएगा क्या? तो X वाला जो क्रोमोसोम होगा वहां पे अब डोमिनेट कर जाएगा, Y हो जाएगा रेसेसिव, और वहां पर यह रोग देखने को मिलता है कि यह रोग स्त्रियां करती हैं, जो प्रकट कहां पे होगा? तो जो कि प्रकट होता है किसमें? अरे मेरे लाडलों पुरुषों में, है ना। आ जाओ कि निम्नलिखित में से कौन सी अनुवांशिक, अभी बताया है, अभी एक ट्रिक बताया है भैया क्या, कि अनुवांशिक अव्यवस्था नहीं है। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। पुरुषों में दिखाई देगा और इसको महिलाएं करती हैं, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक ले जाने का कार्य कौन करेगा, महिलाएं करेंगी। जबकि यह प्रकट किसमें होगा, पुरुषों में होगा। अगर अनुवांशिक बीमारी मान लो चाहे हीमोफीलिया है या वर्णांधता है तो यह दिखेगा किसमें, तो दिखेगा पुरुषों में। लेकिन यह पुरुषों में लेकर कौन आया है, तो महिला लेकर आई है। इस बात को आप याद रखेंगे हमेशा हमेशा। और जो लिखता है मुकद्दर की इबारत, अरे जो लिखता है मुकद्दर की इबारत वो तेरी सोच से कहीं ज्यादा बड़ा है। और जिसको ठुकरा दिया था मिट्टी समझकर, अजी जिसको ठुकरा दिया था मिट्टी समझकर, वो लड़का आज सितारों पर खड़ा है, सितारों पर खड़ा है। तो ये देखो कौन सा अनुवांशिक अव्यवस्था नहीं है, डाउन बिल्कुल है सर, बिल्कुल है डाउन सिंड्रोम सर, हीमोफीलिया बिल्कुल है sir, sir irritable bowel syndrome, ये तीनों है सर। लेकिन जो सिकल सेल एनीमिया है, जो एनीमिया है आप सभी को पता है कि जो एनीमिया नामक रोग है यह किससे होता है, तो याद रखेंगे कि मानव शरीर के अंदर ब्लड की कमी, आरबीसी और हीमोग्लोबिन पे इफेक्ट करने वाला जो रोग होता है वो होता है क्या, एनीमिया। इस बात को आप याद रखेंगे। और the correct answer is what, dental anaemia, correct answer for this question. भैया एक बार थोड़ा सा शेयर तो बनता ही है मेरे लाडलो, है ना, शेयर बनता ही लाडलो, है ना। आ जाओ कि अल्जाइमर रोग, अल्जाइमर है सर, एल्वेओलर नहीं बेटा, बेटा यह क्या है, यह है अल्जाइमर। और याद रखो कि अल्जाइमर रोग निम्नलिखित में से कौन सा अंग है जो प्रभावित करता है। भैया अल्जाइमर रोग मानव शरीर के अंदर कौन सा वो अंग है जिसे प्रभावित करने का कार्य करता है, तो जरा मुझे इसका उत्तर दे दो, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि भैया क्या कि अल्जाइमर रोग शरीर का कौन सा अंग प्रभावित करता है। अरे अल्जाइमर रोग वही है ना, हम 500 रुपये उधार लिए, हम भूल गए तो आपने हमें पैसा दिया, हमने आपको 500 रुपये उधार दिया, हम भूल गए कि हमें तो कोई पैसा नहीं मिला था। तो याद रखेंगे अल्जाइमर रोग किसको प्रभावित करता है, ब्रेन को। और इसमें ब्रेन की नर्व सेल्स कार्य करना बंद कर देती हैं, जिससे दिक्कत क्या होती है कि आदमी अपनी कही हुई बात को इंस्टेंटली भूलना चालू कर देता है। बोलो हाँ या ना, बोलो ना, इस बात को बताओ हाँ या ना सर, अरे बोल दो। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट देखो क्या कहते हैं सर, नेक्स्ट सवाल पे बढ़ते हैं कि टिटनेस नामक रोग निम्नलिखित नाम से भी जाना जाता है। भैया टिटनेस को और किस नाम से जानते हैं, जरा मुझे बताओ। अरे मेरे भाई, कल के इंस्पेक्टर, कल के SSC CGL Jharkhand CGL में <clears throat> अपना परचम लहराने वालों, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि टिटनेस रोग निम्नलिखित के नाम से भी सर मैग्रीन है या सिंपल्स है या काली खांसी है या लॉक जॉ है, जरा मुझे इसका उत्तर दे दो। क्वीन भूल गए, आपने ये पढ़ाया भी था, लोकता मस्तिष्क, हाँ जी मैं भूल गया, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर ये होगा लॉक जॉ। लॉक जॉ में क्या होता है, आपकी जितनी भी मसल्स होंगी बॉडी की क्या होंगी मेरे लाडलों, तो मेरे लाडलों याद रखो कि आपकी जो मसल्स होती है क्या होती है मसल्स, ये क्या हो जाएंगी, ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी, ये क्या, ये जकड़न कर लेंगी। और जैसे ये जकड़न को करती हैं तो क्या दिक्कत आती है कि आदमी की जो मसल्स है वो लॉक हो जाएगी। जैसे मेरा जॉ है, जॉ मेरा लॉक हो गया तो मेरे जॉ में मूवमेंट नहीं होगी और इससे टेटनस नामक रोग होगा। और इसी रोग को और क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं धनुषकार, क्योंकि मानव के शरीर का जो आकार होता है वह कैसा हो जाता है, तो वह धनुष के आकार जैसा हो जाता है, धनुषकार रोग भी कहते हैं। और इससे सही करने के लिए कौन सा इंजेक्शन लगता है, या तो ATS का इंजेक्शन लगाओ या तो DPT का टीका लगवाओ और यह रोग क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। कौन सा? आपका टेटनस, जिसका याद रखेंगे कि बैसिलस टिटैनी एक जीवाणु है जो इस रोग को करने का कार्य करता है। नेक्स्ट सवाल देखो कि पोलियो के टीके की खोज किसने की। भैया कितना आसान सा सवाल पूछ लिया आपसे, आपसे अगर एग्जाम में ये सवाल पूछे तो आप छाप देते। सर आवाज कट रही है, आवाज कट रही है, जस्ट आवाज कट रही है तो जस्ट अ सेकेंड। धनुष्कार बताएं, चलिए आप इस क्वेश्चन का आंसर करें। आवाज कट रही है, जस्ट लाडलों, अरे मेरे जिगर के टुकड़ों, ऐसे कैसे। डी साल्क महोदय, ओ भाई क्या बात है, क्या बात, अल्टीमेट, शानदार। जेनर, जेनर तो नहीं कह सकते भैया। जेनर ने क्या किया, तो जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी और वो पहला टीका दिया। आप कैसे कह सकते हो क्या साल, ओ सॉरी जेनर। जवाब क्या होगा भैया कि पोलियो का टीका जो पॉलीमेलाइटिस नाम के वायरस से होगा, जो रेट्रो फैमिली का वायरस है, वो क्या करता है भैया, तो उसके लिए टीका किसने खोजा, जॉन साल्क नाम के साहब ने खोजा। और यह वायरस से होने वाला रोग है। और जो इसके आप ड्रॉप पीते हो ना, खटमिठिया दवाई पीते हो ना भैया, तो जो ड्रॉप आप पीते हो उसके ड्रॉप की खोज किसने की, तो इसके ड्रॉप की खोज एल्बर्ट सेबन नाम के एक साहब थे। तो एल्बर्ट सेबन ने इसके ड्रॉप की खोज की, जबकि एडवर्ड जेनर ने क्या किया था, तो इन्होंने चेचक का टीका खोजा था जो विश्व का पहला वैक्सीन था जिसे खोजा गया। रॉबर्ट कोच ने क्या किया, तो रॉबर्ट कोच ने मलेरिया के परजीवी के बारे में बताया, किसके बारे में, तो प्लाज्मोडियम के बारे में बतलाया, प्लाज्मोडियम के बारे में बतलाया। जबकि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया था, तो इन्होंने पहला प्रतिजैविक कौन सा, कवक से बनने वाला पेनिसिलिन बनाया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। जबकि वॉक्समैन ने किसको बनाया था, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन को। इस वजह से वॉक्समैन को कहते हैं फादर ऑफ एंटीबायोटिक। लेकिन खोजा किसने सबसे पहले, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। इस बात को आप याद रखोगे। अगला सवाल देखो क्या कहता है कि टीबी के परीक्षण हेतु कौन सा टेस्ट होता है, बता दो मेरे लाडलों। अरे मेरे लाडलो क्या बात है, क्या बात है, शानदार जबरदस्त, जिंदाबाद की मंजिल को बुलाकर जिया तो क्या जिया, दम है तो उसे पाकर दिखा, और लिख दे अपने खून से अपने कामयाबी की कहानी, और लिख दे अपने खून से अपने कामयाबी की कहानी, और बोल उस किस्मत को कि दम है तो मिटाकर दिखा। कि क्षय रोग टीबी के परीक्षण हेतु विशिष्ट परीक्षण कौन सा है भैया? विडाल टेस्ट जो होता है किसमें होता है, तो आप सभी जानते हो कि विडाल टेस्ट टाइफाइड का टेस्ट है। किसका है मेरे लाडलों, तो यह है टाइफाइड का टेस्ट, इसके बारे में आप सभी जानते हो। जबकि मैटॉक्स टेस्ट जो है यह किसका, यह टीबी का है।
टीबी के लिए कौन सा टीका लगता है आप सभी को पता है सर, टीबी के लिए याद रखेंगे बीसीजी। बीसीजी मतलब क्या, बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन। ये क्या, ये बीसीजी टीका लगता है टीबी में। और टीबी होता किससे है, बैक्टीरिया से। कौन सा बैक्टीरिया मेरे लाडलों, तो याद रखेंगे कि माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरकुलोसिस नाम का एक बैक्टीरिया है जिससे यह रोग देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट मेरे लाडलों क्या कहता है कि एंथोफोबिया निम्नलिखित में से डर है। भैया फोबिया वर्ड आ गया मतलब डर तो डर होगा ही होगा। अब किसका डर, अधिकारी का, अग्नि का, कुत्तों का या पुष्पों का, किसका डर है एंथोफोबिया, जरा मुझे बताओ, बताओ भाई, बता दो भैया जरा मुझे इसका जवाब देंगे सभी। क्या होगा एंथोफोबिया बताएंगे। वेरी गुड, अल्टीमेट, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, बताओ। Very good, anthophobia, anthophobia, anthophobia. Hello Rimi baby, अच्छा जी, B B B B B, Jitendra Kumar, Jitendra Om Pandey, Rahul Kumar, queen Elisa, Siddharth Raj, N K Vivek, Siddharth, Amrita, Rimjhim, ओ भाई मेरे लाडले, सारे मेरे लाडले और लाडली आ चुके हैं। और याद रखोगे यह किसका डर होता है, तो यह होता है फ्लावर्स का डर, सभी को पता होगा, सिंपल सा सवाल था भैया कि मिनी माता। देखो भैया मैंने बोला है कि छपेगा और है पेपर में ये सवाल, पिछली बार भी बताया था और छपा था बिहार एसआई में, इस बार छपा देंगे इसको झारखंड सीजीएल में, और छपेगा यह किस में, तो निषेध में। भैया हर एक पेपर हो जाएगा, हर एक पेपर छाप के आएगा भैया। क्या यह आपका सवाल जिससे आपका क्या तो बहुत सारे पेपर में आपको आसानी होने वाली है। तो जरा मुझे बताओ, जरा मुझे इसका उत्तर दे दो, क्या होगा मेरे लाडलों इस सवाल का बेहतरीन सा जवाब कि मिनी माता, भैया माता हो गई मिनी, तो मिनी माता पारद पारद पारद, बिल्कुल जवाब है भैया पारा। पारा मरकरी से होता है क्या, मर्क्यूरी से होता है मेरे लाडलों, याद रखेंगे कि मर्क्यूरी से होता है मिनी माता। और आर्सेनिक से क्या होता है, तो आर्सेनिक से होता है white foot, white foot, white foot. और भाई कैडमियम से क्या होता है, तो इटाई इटाई हो जाएगा। कॉपर से क्या हो जाएगा, तो विल्सन हो जाएगा। और क्या छूट रहा है, नाइट्रेट, और नाइट्रेट से हो जाएगा blue baby syndrome, blue baby syndrome जिसे मेथेमोग्लोबिनिया भी कहा जाता है, यह नाइट्रेट से होगा। इस बात को सारे याद रखना। देखो ना अगला सवाल क्या कहता है कि मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है। भैया मलेरिया कितना खतरनाक बीमारी है, ठंड देता है, बुखार आता है, मच्छर काट लेता है, भैया दिक्कत होती है। और काटता कौन है, तो मादा। इस बात को लिख लो हमेशा, किसने काटा है तो मादा ने काटा है, किसी का भी काटा हो आप समझ लेना कि मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है, the organ affected by malaria कौन सा है मेरे लाडलो, जरा मुझे बताओ। आ जाओ आ जाओ, होजो सोजो बाबा, ब्लू बेबी सिंड्रोम, चरण स्पर्श गुरुदेव, काव्या गुड़िया लाडली, खुश रहे हमेशा।
बग्गी कुमार, काव्या, गीता कुमारी, एनके यादव, बहुत ही शानदार, अल्टीमेट, जबरदस्त। याद रखोगे सर मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? मलेरिया से प्रभावित होता है, क्योंकि जो प्लाज्मोडियम होता है वो जाकर आपके आरबीसी को डिस्ट्रॉय करता है, और जैसे आरबीसी आपकी डिस्ट्रॉय होती है तो आपको मलेरिया नामक रोग देखने को मिल जाता है। याद रखेंगे स्प्लेन, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखो क्या कहता है मेरे लाडलों कि हाइड्रोफोबिया भैया किसके द्वारा होता है? भैया ये कोई और रोग नहीं है, हाइड्रोफोबिया पानी से डर। आपके आसपास कोई जीव है जिसपे पानी फेंक दो तो डर जाता है, अजी कौन है वो? अजी कुत्ता। बड़ी फील आता है, बोलते ना फील आता है, कुत्ता है ना। तो जो कुत्ता है भाई, कुत्ते में होता है हाइड्रोफोबिया। कुत्ते के काटने से कौन सा रोग? रैबीज। रैबीज को ही कहते हैं हाइड्रोफोबिया। और यह किससे होता है? तो मेरे लाडलों यह होता है विषाणु से। और रैबीज का टीका किसने खोज दिया? तो भैया कुत्ता, कुत्ता पालू, पालू का उल्टा लूपा, और लूपा से हो जाएगा लुई पाश्चर। लुई पाश्चर ने क्या कर दिया? तो रैबीज का टीका खोज दिया, और यह वायरस से होने वाला रोग है, इस बात को याद रखोगे। देखो ना अगला सवाल क्या कहता है कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक बीमारी है जो उत्पन्न करता है हीमोग्लोबिन स्तर में कमी, रुमेटी हृदय रोग, डब्ल्यूबीसी में कमी या रक्त का स्कंदन ना होना। जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ, अजी आए हैं तो छाप कर जाएंगे, और एक बार सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो भैया, वॉचिंग इतनी तगड़ी, लाइक इतने कम, काहे भैया? कोई दुश्मनी है सर से? लाइक मारो, मेहनत करो, साबित करो, है ना। हो जिंदा तो साबित कर खुद को ए बंदे, वरना जिंदगी तो शर्तों पे ही बीत जाएगी। भैया क्या कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक बीमारी है, और हीमोफीलिया में आप सभी को पता है इसमें क्या होता है कि रक्त का थक्का नहीं बनता है, जिस वजह से सर क्या तो आदमी को अगर चोट लग जाए उसे 3 से 4 मिनट के अंदर अगर ना मिले तो रक्त के बहुत ज्यादा प्रवाह से उसकी मृत्यु हो जाती है, और इसी को कहते हैं रॉयल डिजीज, शाही बीमारी। क्यों कहते हैं रॉयल डिसीज? क्योंकि यह सबसे पहले देखा गया था किसमें भैया? क्वीन विक्टोरिया में। भैया हमारी एक मैडम थी, उनको हम क्वीन विक्टोरिया कहते थे, तो उनको ये बीमारी नहीं थी, लेकिन जो पहली क्वीन विक्टोरिया थी जो लेकर चले गए क्या हमारा कोहिनूर, उनमें रोग था क्या? रॉयल डिजीज, याद रखेंगे। नेक्स्ट सवाल देखो क्या कहता है, इटाई इटाई किसके दीर्घकालीन विषाक्तता से होता है? भैया अभी बताया है कुछ देर पहले, गलत करो तो बड़ी पिटाई होगी, बड़ी पिटाई होगी। सारे बंदी बंदों को फैलाओ, वायरल करो वीडियो। ओ भाई क्यों <laughs> मेरी वीडियो वायरल करो? सही है, नहीं लाडली सही है, सही है, है ना, नागलोक की कन्या ठीक है, ठीक ही कह रही हो कि इटाई इटाई रोग किसके दीर्घकालीन विषाक्तता से होता है? तो आप सभी को पता है मेरे लाडलों की जो इटाई इटाई नामक रोग है, यह अगर आपकी बॉडी में कैडमियम की मात्रा अधिक हो रही है तो यह रोग होगा। और जबकि मरकरी से आपको अभी मैंने बताया कि मिनी माता, पारा से क्या मिनी माता नामक रोग होगा, जबकि कैडमियम अगर आपकी बॉडी में होता है एक्सेस तो कौन सा रोग? तो इटाई इटाई नामक रोग देखने को मिल जाएगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं?
सही उत्तर का चयन कोड से करें। भैया कोड है यहाँ पे, आपको भी कोड दिया जाता है Y386, apply करो, बैच खरीदो, मजे लो, सिलेक्शन लो। तो यहां भी एक कोड है, इस कोड को बताओ कि मानव शरीर में फीमर सबसे लंबी हड्डी है, पता नहीं भैया जी। हैजा रोग बैक्टीरिया से होता है, एथलीट रोग विषाणु के द्वारा होता है। तो कौन कौन सा इसमें सही है मेरे लाडलों, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ। अब भैया जरा इसे एक बार सेशन को शेयर कर दो, आ जाओ, चलो एक बार सेशन को शेयर कर दो। Very good very good very good, just a second लाडलो, चलो जाओ जरा मुझे बताओ इसका आंसर बताओ। वेरी गुड, सब सही, सब सही, इतना पीटूंगा ना सब सही कहने वालों, सब सही कहने वालों, इतना पिटाई होगी ना तुम्हारी। सर इसमें क्या सही होगा? पहला सही है, दूसरा सही है, लेकिन तीसरा गलत है। क्योंकि एथलीट फुट किससे होता है? आप सभी को याद होगा कि एथलीट फुट किससे होता है, तो यह रोग होता है कवक से, कवक से। याद है ट्रिक, गंजा दमाद खाए फ्रूट, ट्रिक याद है, गंजा दमाद खाए फ्रूट, गंजापन, दमा, दाद, अस्थमा, और आपका एथलीट फुट किससे? कवक से, है ना। तो यह आपको ऑप्शन गलत है, मतलब पहला और दूसरा सही है, इस बात को याद रखेंगे। Option number third is the correct for this question. बताओ क्या हो गया? बस मेरे पे केस ना हो। संगीता कुमारी, सोनम, जितेंद्र पांडे, अभिषेक जी, काव्या, सिद्धार्थ राज, कवक कवक। आज नेक्स्ट सवाल देखो क्या कहता है सर। नेक्स्ट सवाल कहता है आपसे क्या कि शरीर में किस स्थिति को कैंसर कहते हैं? कैंसर कब होता है जरा मुझे बताओ। वाईफाई डिस्कनेक्ट हो गया है, हाँ
अच्छा आप में देखिए वाईफाई अगर डिस्टर्ब होता है ना, आप घबराए मत, ये लाइन से चलते हैं सर, ये अलग है, वो क्लास।
ठीक है, ठीक है। चलो जरा मुझे बताओ इसका आंसर कि भैया क्या कह रहा है सवाल कि कैंसर की सिचुएशन क्या है, बॉडी में कैंसर कब होता है? स्वस्थ सेलों का बनना बंद होना जिससे क्रमशः मृत्यु हो जाती है, बिल्कुल गलत बात है भैया। कि जहरीले रसायनों का शरीर में किसी भाग में एकत्र होना और अंततः मृत्यु हो जाना, बिल्कुल गलत बात है भैया। कि सेलों का अनियंत्रित मल्टीप्लिकेशन के साथ इसमें जो हेल्दी सेल्स हैं उनका दम घुटना और मृत्यु हो जाना। देखो क्या होता है, जो सेल्स होते हैं हमारी बॉडी में, जैसे मान लो अगर मैं आपसे कहूं कि आपकी कैपेसिटी है 4 रोटी खाने की, बट आप क्या कर रहे हो, आप 10 रोटी खा रहे हो, तो आप क्या फट जाओगे, फूलोगे, फिर फट जाओगे। सेम यहीं पे होता है कि आपकी बॉडी में सेल्स क्या हो जाएंगी, अनकंट्रोल्ड डिवीजन होगा, डिवीजन अनकंट्रोल्ड हो जाएगा, आपकी बॉडी में सेल्स ज्यादा हो जाएंगी, तो जो हेल्दी सेल्स होंगी वो डिस्ट्रॉय कर जाएंगी और जो बेकार सेल्स होंगी वो भी बची रहेंगी, जिससे आपको क्या कैंसर नामक रोग देखने को मिल जाता है, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। इस बात को आप याद रखोगे। नेक्स्ट देखो क्या कहता है नेक्स्ट सवाल कि भारत में जन्मे 200 शिशुओं में से एक अतिसार रोग डिसेंट्री से मर जाता है, कारण क्या है भैया? अतिसार किससे होता है जरा मुझे बताएं।
एरोप्लेन मोड
अच्छा जरा मुझे बताएं कि अतिसार रोग किससे होता है? Very good very good very good. जरा मुझे बताएं, वेरी गुड मेरे लाडलो, जरा मुझे बताओ कि अतिसार रोग किससे होता है? वेरी गुड, बहुत शानदार, वेरी गुड। होजो कहां है? अरे होजो को खोजो, जयासिस दे दो शुक्ला, बैक्टीरिया नहीं, गलत है। मुकेश कुमार, विवेक कुमार बी, जीवाणु, रोटा वायरस। इतना पीटूंगा तुम लोगों को ना, इतनी पिटाई होगी ना। एंटामियोबा, बिल्कुल सही बात है भैया, ये हमारी जो है गुड़िया, बिल्कुल <coughs> गुड़िया के बाद बिल्कुल सही है, एंटा अमीबा। और कौन सा एंटाअमीबा? तो एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका। कौन सा सर? तो एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका। यह क्या है? तो यह एक प्रकार का परजीवी है। और आपको परजीवी की ट्रिक याद कराई थी मैंने ना, क्या ट्रिक याद कराई थी? तुम भूल जाते हो कि पापा पापा काम पे सोते हैं, पापा काम पे सोते हैं, ट्रिक याद कराई थी। पापा से होता है पायरिया, जो किससे होता है? जो एंटाअमीबा जिंजीबेलिस से होता है, का से होगा कालाजार, लिस्मेनिया डोनावानी से होता है यह, म से मलेरिया किससे होगा? तो फीमेल एनाफिलिस और प्लाज्मोडियम से होगा, पे से होगा पेचिस, एंटा अमीबा किससे? तो एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका से होगा, वो जिंजीबेलिस से होगा। और सोते हैं से सोने की बीमारी जो सीसी मक्खी के काटने से, ट्रिप्नोसोमा गैबियंस अगर आपकी बॉडी पर आता है तो जिससे यह रोग देखने को मिलता है। तो यह ट्रिक आपको मैंने याद भी कराई थी और इसका आंसर क्या हो जाएगा? एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका। याद रखेंगे कि मलेरिया और डेंगू में निम्नलिखित में से क्या कॉमन नहीं है? What are not common in between the malaria and dengue? Malaria और डेंगू से होने वाले रोगों में कॉमन क्या नहीं है बताओ? पापा काम पे सोते हैं, कुछ प्रॉब्लम होने से मैम क्लास नहीं हुई। अभिजीत सिन्हा, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, वेरी गुड, अल्टीमेट, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। भाई क्या कह रहा है कि मलेरिया और डेंगू में क्या कॉमन नहीं है? बुखार आता है, अरे हड्डी तोड़ बुखार आता है भैया। मॉस्किटो बाइट, मच्छर काटता है, बिल्कुल काटता है। ह्यूमन स्पीसीज, हम भैया होमोसेपियंस में होगा, होमो हिबिस्कस, ऑस्ट्रेलोपिथेकस, रामापिथेकस, आपका निएंडरथेलस में नहीं होगा, होमोसेपियंस में ही होगा। लेकिन जो कॉमन नहीं है वो मॉस्किटो स्पीसीज, क्योंकि आपको मैंने कब से बता रहा हूं कि जो डेंगू है, डेंगू एडिस मच्छर के काटने से होता है, जबकि वहीं पर जो मलेरिया है ये फीमेल एनाफिलिस मच्छर काटने से होता है। तो यहां मच्छर की जो स्पीसीज है वो अलग अलग होती है, बाकी सारी स्पीसीज क्या सेम सेम होती है। इस बात को आप याद रखोगे कि सिलिकोसिस एक बीमारी है। सर अगर आप महानगरों में रह रहे हो तो आपकी बॉडी में क्या सिलिका की मात्रा एक्स्ट्रा हो जाएगी, क्योंकि सिलिका क्या है, एक कॉमर्शियल क्या है एलिमेंट है, जो कि उद्योगों में बहुत प्रयोग होता है। तो अगर सिलिकोसिस होता है तो यह आपकी बॉडी के किस अंग को प्रभावित करता है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ। वेरी गुड, पापा से परे से मलेरिया, बिल्कुल कह रहे हैं पापा से पायरिया हो गया, मां से मलेरिया हो गया, इतना पीटूंगा ना तुम लोगों को। सर ये क्या है? तो यह है आपका क्या, यह लंग डिजीज है। यह क्या, यह फेफड़े संबंधी रोग है और आपके फेफड़े में सिलिका जमा होता है जिससे सांस लेने में दिक्कत आती है। इस बात को याद रखना हमेशा हमेशा हमेशा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Which of the following is not a correctly matched? पमा रोग चिंचड़ी है, मानसिक रोग मनोविदलता है, अनुवांशिक रोग क्षय रोग। भैया हमें तो मिल गया आंसर, अब तुम्हारी बारी, जरा मुझे इसका जवाब दे दो मेरे लाडलो, जरा मुझे इसका जवाब दे दो, है ना। बताओ सर आप कहां गए थे? हम गए थे कहां? तो हम अपने मम्मी के पास गए थे और अभी मम्मी के पास ही हैं हम और यही रहेंगे, पर तुम्हारी क्लास अब नहीं रुकेगी, है ना। भैया क्या याद रखोगे कि सर अनुवांशिक रोग कौन सा है? तो आप याद रखो जो अनुवांशिक रोग है यह ट्यूबरकुलोसिस है। कौन सा? ट्यूबरकुलोसिस अनुवांशिक रोग नहीं है। यह किससे होता है? तो यह होता है बैक्टीरिया से। कौन सा बैक्टीरिया? तो याद रखोगे माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। और इसमें एक लगता है टीका बॉडी के अंदर जिसे कहते हैं बीसीजी। गाली नहीं दे रहा हूं, बीसीजी टीके का नाम है और इस टीके से ही कौन सा रोग होता है, कौन सा रोग सही करते हैं? तो जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो टीबी नाम का रोग है इससे होता है। टीबी होता कैसे है? तो यह याद रखोगे अगर आपके लंग्स की एल्वियोली पर कफ जमा हो जाए तो टीबी रोग हो जाता है और यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में वायु के माध्यम से प्रवेश करता है। बोलो हाँ या ना? अरे बोल दो हाँ या ना। और एक बार को दबा के शेयर करो मेरे लाडलों, मेरे जिगर के टुकड़ों, मेरे जिगर के छल्लों, है ना। भैया क्या निम्नलिखित में से जोड़ा बनाइए और सही कोड का चयन कीजिए। भैया कोड सही करना है हमको। भैया कोड फिर से आ गया तो एक कोड आपको और याद रखना है हमेशा, Y386। कुछ भी परचेस करो मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा आपको। भाई रक्त अल्पता याद रखोगे सर, रक्त अल्पता क्या है? तो अगर आपकी बॉडी के अंदर एफी मेटल की कमी होती है तो आपके अंदर एनीमिया देखने को मिल जाएगा। ग्वाइटर, घेंघा, घेंघा कैसे होता है? तो आयोडीन की कमी से होगा। नाइट ब्लाइंडनेस किससे हो जाएगा? विटामिन ए की कमी से। अब बेरी बेरी बाजे रे पलंगिया, तो बेरी बेरी से क्या हो जाएगा? तो विटामिन बी हो जाएगा। तो सही कोड क्या होगा? चौथे का पहला दो में है सर, पहले का दूसरा दो में है सर, दूसरे का तीसरा एक में ही होगा सर। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अब बोल दो, अब बोल दो मेरे लाडलो, हाँ या ना। अब बोल दीजिए भैया जी, काहे नाराज हैं हमसे, बताइए। और एक बार सेशनवा को लाइक भी करिए, शेयर भी करिए, है ना। देखो भैया कि डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? सर को जो डेंगू फीवर है ना, इसमें मानव शरीर में किसकी कमी होती है? तो आप सभी को पता होगा कि जैसे डेंगू फीवर होता है हमारी बॉडी में आरबीसीज का बनना कम हो जाता है और हमारी बॉडी के जो ब्लड कार्पोसेल्स हैं उन पर इफेक्ट पड़ता है। और जब ब्लड कार्पोसेल्स होता है उसमें एक हिस्सा होता है प्रोथ्रोम्बोसाइट का या प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन का, जो बनाता है किसको, हमारे बॉडी के अंदर बिंबाणुओं को, और बिंबाणुओं को कहते हैं अंग्रेजी में प्लेटलेट्स की कमी होती है। और जो प्लेटलेट्स है ना लाडलो, अगर इसका अमाउंट हमारी बॉडी में 50,000 से कम हो गया तो आपके नाक और मुंह से खून आना शुरू हो जाता है। इस बात को याद रखना हमेशा हमेशा कि मनुष्य के अंगों में से कौन सा एक हानिकारक विकिरणों से सर्वाधिक सुप्रभाव है। भैया क्या कौन सा एक हानिकारक विकिरण, अब हानिकारक विकिरण क्या होगा, यूवी की रेडिएशन होगी। अब जब यूवी रेडिएशन होगा तो यह मनुष्य के किस अंग को प्रभावित करेगा, लंग्स को करेगा, हार्ट को करेगा, ब्रेन को करेगा या आईज को करेगा? जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ। हाँ या ना, बोल दो, अब बोल दो मेरे लाडलों, मेरे जिगर के टुकड़ों, है ना। आ जाओ, जया कम बोलो पाप। अच्छा तुम लोग क्या ही बकवास, तुम्हारी आदत नहीं गई। हम सोचे कुछ दिन का ब्रेक ले ले तो तुम लोगों की क्या आदत सही हो जाएगी, पर आदत तुम्हारी वही है, है ना, कि फिर से फालतू कमेंट करते हो। चलो पढ़ाई करो। क्या होगा सर, आईज प्रभावित हो जाएंगी जब आपकी यूवीबी और यूवीसी। देखो यूवीए आपके लिए अच्छा है, अल्ट्रावायलेट जिसकी खोज माइकल रिटर ने की थी। तो रिटर साहब ने जब यूवी किरणों के बारे में बता रहे थे तो यूवी में उन्होंने बताया कि यूवीए हमारे लिए बहुत अच्छा है, हमारे लिए यूवीए से कोनो दिक्कत नहीं है, इसलिए ओजोन भी कहता है कि यूवीए तुम जाओ, तुम्हारी कोई गलती नहीं। लेकिन जैसे यूवीबी और यूवीसी आता है, ये दोनों किरणें हमारे स्किन के लिए, हमारी आंखों के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक होती हैं। ऑप्शन में स्किन नहीं होना, स्किन को ही टिक मारते, बट ऑप्शन में आंखें तो टिक मारो आंखें। और याद रखेंगे अगला सवाल क्या कहता है कि पीला बुखार निम्नलिखित में से किसके द्वारा फैलता है? तो याद रखेंगे सर पीला बुखार किसके द्वारा फैलता है सर, एयर के द्वारा, वाटर के द्वारा या हाउस फ्लाई। तो पीला बुखार पीत ज्वर इसे कहते हैं। और मैंने आपको बताया था कि एक मच्छर होता है जिसका नाम होता है क्यूलेक्स मच्छर। और क्यूलेक्स मच्छर क्या है, तो क्यूलेक्स मच्छर पर एक वायरस निवास करता है और उस वायरस से होता है क्या, तो आपका पीत ज्वर। तो आंसर हो जाएगा कि उपयुक्त में से कोई नहीं, सरकारी ऑप्शन नहीं है ये, याद रखना, याद रखना इस सवाल को हमेशा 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 हमेशा। Do like and share the session. हाय, इतनी अंग्रेजी, इतनी अंग्रेजी कबो नहीं सीखे थे हम, है ना। आइए पढ़िए दम लगा के, दम दम लगा के पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है कि पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है भैया मच्छर के काटने से, दूषित भोजन तथा जल से, कुत्ते के काटने से या थूक से। ओ मेरे भाई, ओ मेरे भाई, पोलियो हो रहा है किसी को, अब पोलियो हैगो, अब पोलियो हैगा तो कैसे हैगो, आओ देखते हैं, देखते हैं क्या कहते हैं, क्या है इनके ख्यालात, क्या है इनके जज्बात और क्या है हमारी बातें। जरा मुझे बताओ कि पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है तो आप सभी को बताइए सर, देखो जो पोलियो का वायरस है यह हमारी बॉडी के अंदर स्पिट, ऐसे कोई व्यक्ति है वो पोलियो से संक्रमित है, उसकी बॉडी में रेट्रोवायरस फैमिली का क्या वायरस है और उसने कर दिया कहीं थूक दिया, अब कोई नॉर्मल व्यक्ति वहां पे मूव कर रहा है और अगर उसकी बॉडी संक्रमित है तो उसकी बॉडी के अंदर वो रेट्रोवायरस जो पॉलीमेलाइटस वायरस है वो एंटर करेगा, उससे हो जाएगा पोलियो। और पोलियो में पूरी की पूरी तंत्रिका तंत्र प्रभावित हो जाती है, जिसमें व्यक्ति चलने फिरने और बोलने में असक्षम हो जाता है। मतलब व्यक्ति का मानसिक और शारीरिक विकास जाकर कहीं पर थम सा जाता है, रुक सा जाता है। जैसे वो मुझे छोड़ गए थे तो लम्हा थमा हुआ है, वैसे ही मानसिक और शारीरिक विकास भी थम सा जाता है, याद रखना। देखो अगला सवाल क्या कहता है कि निम्नलिखित रोगों में से एक जो पानी के प्रदूषण की वजह से नहीं है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से कौन सा रोग नहीं होगा? तो जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ मेरे लाडलो, मेरे जिगर के टुकड़ों, कि कंटामिनेटेड फूड और वाटर से कौन सा रोग नहीं होता है? तो जरा एक जवाब दे दो, दे दो मेरे जिगर के टुकड़ों, का है वो जवाब इसका कि निम्नलिखित रोगों में से एक जो पानी के प्रदूषण की वजह से नहीं होता है। मेरे लाडलो टाइफाइड बिल्कुल होता है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर। भैया हैजा, हैजा भैया सभी को पता है कि दूसरे जल भोजन खाओगे, बॉडी के अंदर विब्रियो कॉलेरा आएगा, कॉलेरा करेगा, उल्टी होगा, दस्त होगा, पीलिया, बिलरुबिन बिलवर्डीन के बढ़ने से, और कब बढ़ेगा? जब आपकी बॉडी के अंदर विषाक्त पदार्थों की मात्रा बढ़ जाएगी, और जब विषाक्त पदार्थों की मात्रा बढ़ेगी तो हो जाएगा पीलिया। एक ही रोग है जिसका नाम है हेपेटाइटिस बी। हेपेटाइटिस बी जो होता है वायरस से, कौन सा वायरस? तो HPV virus, hepatitis virus से ही होता है हेपेटाइटिस रोग, और उससे ही देखने को मिलता है क्या? तो यह रोग। और याद रखना यह ठंड से फैलता है, ना कि यह फैलता है दूसरे जल और भोजन से। कि उस वैज्ञानिक का नाम बताइए भैया कि जिन्होंने यह खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। हम तुमको रोज चिचियाते हैं पर फिर भी हमारा नाम किताबों में कहीं नहीं है, लेकिन कोनो साहब थे जो बता गए थे कि भैया जो मलेरिया है ना ये किससे होगा? तो प्लाज्मोडियम परजीवी से हो जाएगा। तो जरा के बारे में बताओ कि वो साहब कौन थे, बताओ भैया, भैया बताओ कौन से साहब थे। ओ शिट, का है गो अ गुड़िया अ लाडली अ का भइल हो हैं? छापो एकदम, छापो जवाब, छापो ए धन। चलो आ जाओ सर, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए सर। वो उनका नाम था doctor Ronald Ross. Sir Ronald Ross थे भाई, सर लगाना पड़ेगा, बड़े साहब हैं और साहब को सर नहीं कहोगे तो साहब बुरा मान जाएंगे। तो सर रोनाल्ड रॉस ने बताया था क्या कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से, और जॉन मेंडल ने क्या किया था, तो मेंडल ने उठाया मटर का पौधा। देखो हुआ क्या था कि ठंडी थी ऐसी ही, और जो मेंडल साहब की माता श्री थी, आलू मटर, मटर की सब्जी बनाई, चूरा मटर, आलू मटर, गोभी मटर, मटर मटर मटर। तो उन्होंने गुस्सा में मटर को ऐसे पकड़ा, उठाया और कहा तेरे पे मैं एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा, और एक्सपेरिमेंट किया और वहां पे उन्होंने जेनेटिक्स के बारे में बता दिया। वहीं पर हैकल, हैकल का नाम कहां पे आता है? तो जब थ्री वर्ल्ड क्लासिफिकेशन होता है, जब तीन जगत का क्लासिफिकेशन होता है, जहां पे उन्होंने सिर्फ और सिर्फ प्रोटोजोआ के बारे में बताया था, तो वहां पे हैकल का नाम आता है। और डार्विन की पुस्तक थी the origin of species, जो एवोल्यूशन पे बात करती है, तो याद रखना इस बात को, यही होगा इसका जवाब क्या? Sir Ronald Ross.
किया ना पोस्टमार्टम सवाल का, किया ना, तो सेशन लाइक कर दो कि पोलियो का कारण क्या है। भैया पोलियो कैसे होता है जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि गुरुजी कि पोलियो कैसे होता है, बताएं गुरुजी, बताएं, बताएं भैया जी कि पोलियो कैसे। फोकस ऑन पर फालतू कमेंट भैया पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ एक बार तो पढ़, मतलब पढ़, आ जाओ बताओ भैया। आज मटर खाने का मन कर रहा है, मटर की पूड़ी, ओहो आ जाओ। देखो सर क्या कहता है सर, सवाल कहता है आपसे कि पोलियो का कारण क्या है। सर याद रखें, the reason of polio is by virus. कौन सा वायरस? तो पॉलीमेलाइटिस नाम का वायरस है जो कि आपकी बॉडी के अंदर एंटर करता है स्पिट के माध्यम से, थूक के माध्यम से, तो जिससे कौन सा रोग होता है, तो आपको पोलियो नामक रोग हो जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट सवाल हाजिर किया जाए भैया, क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? होता है बताओ, परजीवी से कौन सा रोग होता है? अब पापा और मम्मी, पापा और मम्मी रोग पता ना तुमको, मम्मी पापा रोग कौन सा है, तो वही उसमें से ढूंढ लो कि कौन सा रोग है, कि पापा और मम्मी रोग है ना, बताओ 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 भैया क्या होगा इसका जवाब? वेरी गुड, बी विषाणु, विषाणु, बहुत शानदार। अमृता कुमारी सर आप कहां थे इतने टाइम से? गुड़िया लाडली मैं तो यहीं था, मैं तो यहीं था गुड़िया। देखो गुड़िया क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है, तो याद रखेंगे आपका जो मलेरिया रोग है वो प्रोटोजोआ द्वारा होता है। पापा काम पे सोते हैं, पापा से पायरिया, का से कालाजार, म से मलेरिया, पे से पेचिस, सोते हैं से सोने की बीमारी, तो याद रखेंगे। बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। नेक्स्ट आ जाओ, क्या कह रहा है नेक्स्ट सवाल आ जाओ कि सर हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खनिज आवश्यक है? जरा मुझे बताओ कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खनिज है ना? मां वाला मलेरिया साथ ही लवेरिया, ओहो ओहो गुड़िया लाडली नहीं थे, अब गुड़िया लाडली बिटिया हम तो यहीं थे। आ जाओ देखो क्या कहता है, हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो मैंने कितनी बार बताया भैया सल्फर, सल्फर है बालों के लिए, मेकअप के लिए सल्फर होता है। लोहा आयरन फ्लोरोसिस हो जाएगा लिवर के लिए। सोडियम और पोटेशियम में एक चुनना है। सर देखो हमारे शरीर में आवेश को, इंपल्स को सोडियम, जबकि पोटेशियम इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर बनेगा सी सी सी। गुड़िया लाडली बिटिया, बहुत ही सिद्धार्थ राज, पापा की परी, पापा की परी भी आ गई है, सोनम कुमारी शर्मा, ज्योति सिंह, जया राय, अमृता कुमारी, सभी का जवाब बिल्कुल सही है। बिल्कुल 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 शानदार जवाब दे रहे हैं सभी के सभी बच्चे। आज अगले सवाल देखो ना क्या कहता है कि हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य के शरीर का सीधा प्रभावित वाला अंग कौन सा है? भैया हेपेटाइटिस में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है जिससे उस व्यक्ति का बचना इम्पॉसिबल है, वो व्यक्ति की मृत्यु कंपलसरी है, फाइनल है। तो बस जरा मुझे बताओ। सिद्धार्थ, पल्लू, सोनू, जया, क्वीन अलीसा, मुकेश कुमार, बहुत बढ़िया।
कैसे हो छोटे? ओहो आंचल चौधरी, ये मेरे नए लाडले और लाडली दिख रहे हैं आज तो। आज तो गुड़िया और गुड्डा लोग नए नए दिख रहे हैं। चलो आ जाओ, गुड्डा भी बोलो, बोल दिया शरीफ। सर देखो हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आप सभी याद रखोगे हेपेटाइटिस में हमारे शरीर का यकृत प्रभावित होता है, जो HPC virus होता है, जो हमारे बॉडी का HPC virus होता है, जो हेपेटाइटिस वायरस होता है, ये बॉडी में एंटर करेगा, जिससे आपको हेपेटाइटिस नामक रोग देखने को मिल जाएगा। याद रखेंगे लिवर। आ जाओ अगला सवाल, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैला है उसे क्या कहते हैं? अब हम करेंगे क्या, अब हम करेंगे क्या फर्राटेदार, अब हम फर्राटेदार तरीके से बढ़ेंगे। चलो आ जाओ, आ जाओ। देखो क्या कहता है सर कि यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मेरे लाडलो एपिडेमिक। एपिडेमिक कोरोना वायरस इसका सबसे बेहतरीन एग्जांपल है। इसे सॉरी एपिडेमिक नहीं, इसे कहते हैं पेंडेमिक। पेंडेमिक, एपिडेमिक तो महामारी होती है जो कि एक जिले में एक क्षेत्र में फैलती है, लेकिन अगर विश्व में फैलती है तो होता है पेंडेमिक, जिसका एग्जाम्पल है कोरोना वायरस। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट सवाल क्या कहता है कि ब्रेन की बीमारी पहचाना जाता है सर क्या? इलेक्ट्रोएन्सेफेलोलॉजी, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोलॉजी से पहचानते हैं दिमाग की बीमारी को, जिसके लिए सर कौन सा प्रयोग करेंगे टर्मिनोलॉजी का? EEG, EEG इलेक्ट्रोएन्सेफेलोलॉजी। एकदम धुआं कर दो, गर्दा कर दो, एकदम बांध दो समाज का। क्या कि निम्नलिखित में से किसे सुमेल है? भैया इसको मिलाना है, मतलब मिला हुआ है लेकिन इसमें से कौन सा सही मिलाया गया है उसका सही आंसर करना है। बहुत ही शानदार मेरे लाडलों, मेरे जिगर के टुकड़ों, वेरी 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 गुड। क्या कह रहा है कि मोतियाबिंद, मोतियाबिंद आंखों आंतों में नहीं होता सर, पीलिया यकृत में होता है सर, टाइफाइड फेफड़ों में नहीं होता, निमोनिया आंखों में नहीं होता। तो आंसर हो जाएगा कि पीलिया यकृत में होता है, यह बिल्कुल सही है। और अगर इसको मिलाना हो तो मिल भी जाएगा कि मोतियाबिंद को आंखों से मिला दो, पीलिया को मिला दो यकृत से, टाइफाइड को मिला दो आंतों से, और निमोनिया को मिला दो फेफड़े से। और यह इस तरीके से भी सवाल बन सकता था। निम्न द्वारा होने वाली बीमारियों में सल्फा ड्रग्स दवाइयां किसके लिए कारगर है? भैया सल्फा ड्रग्स याद करो, पेड बैच, पेड बैच याद करो, मैंने नाम लिया था डोमाग। डोमाग ने बात की थी सल्फा ड्रग्स के बारे में, जिससे सर क्या जो डोमाग नाम के साहब थे सल्फा ड्रग्स को बताए थे। साथ ही साथ स्ट्रेप्टोमाइसिन की भी बात हुई थी जब रोग हो रहा था प्लेग, जो बैसिलस पेस्टिस, और बैसिलस शब्द आया तो नाम आ जाएगा बैक्टीरिया का, और सही आंसर हो जाएगा कि जीवाणु। जीवाणुओं में सर प्रयोग होता है सल्फा दवाइयों का, जिसमें आप प्लेग नाम के रोग के बारे में बात करते हो, और प्लेग किससे होता है? तो प्लेग हो जाता है वायरस से। इस बात को याद रखना हमेशा हमेशा। और एक बार इनको शेयर कर दो, एक बार भैया क्या दबाकर शेयर करो, और भाई ये आवाज गूंजनी चाहिए झारखंड के सीजीएल की तैयारी करने वाले हर एक बच्चे तक। याद रखोगे कि डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किसमें सुरक्षा हेतु दिया जाता है? भैया डीपीटी डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनेस कितनी बार बताया है, इसे कहा जाता है ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन। तीन रोगों की यह दवा है, एक दवा तीन काम, कौन सर? डीपीटी, डी से क्या? डिप्थीरिया, पी से पर्टुसिस जो कि हेमोफिलस पर्टुसिस से होता है, कुकुर खांसी, कुत्ता खांसी और टिटनेस, इन तीनों रोगों के लिए डीपीटी का टीका लगाते हैं। बोलो हाँ या ना? अब बोल दो हाँ या ना मेरे लाड, बोल दो, अब बोल दो जिगर के टुकड़ों, हाँ या ना। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट क्या कहता है सर कि निम्नलिखित जोड़ा किसमें सुमेल है? भैया कौन सा सही सुमेलित है सर? निमोनिया फेफड़े में सर बिल्कुल सुमेलित है, बाकी ऑप्शन तो देखना ही नहीं है। मोतियाबिंद आंखों में होगा, थायराइड ग्रंथि में हो जाएगा, ग्वाइटर नाम का रोग। मधुमेह कहां होता है? तो मधुमेह होता है अग्नाशय में, पेनक्रियाज में। पीलिया आंखों में कब से होने लगा? पीलिया तो होता है यकृत में, तो सही मिलान है निमोनिया लंग्स, जो डिप्लोकोकस न्यूमोनिया या पॉलीन्यूमोनो लाइक ऑर्गेनिज्म PPLO या डिप्लोकोकस न्यूमोनिया से होता है निमोनिया, जो कि आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। बोलो हाँ या ना? अब बोल दो। पहला ही Queen Elisa, Kavya, Vivek Kumar, Vivek Yadav, everyone is giving the correct answer. अब छाप रहे हो सही जवाबों को। अब ये तुम तो हो गए हो होशियार, तुम तो हो गए होशियार, स्टैंडर्ड बढ़ाना पड़ जाएगा। गोल कृमि नेमेटोडा से होने वाला रोग है भैया, एंसेफलाइटिस चिमकी बुखार होगा कि फ्लोरोसिस होगा कि कुष्ठ रोग होगा या फाइलेरिया होगा? भैया जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि क्या होगा इसका जवाब मेरे जिगर के टुकड़ों, मेरे लाडलो, मेरे प्यारे चुन्नू मुन्नू सोना लोग, कि गोल कृमि निमेटोडा से होने वाला रोग कौन सा है? क्या आया जवाब किसी का? Baby Kumari, Rajpriya Singh, Sonu Raj, Priya Yadav, Queen Elisa, Jaya Rai, Geeta Kumari, Mukesh Kumar bye कह रहे हैं, पढ़ लो, पल्लू, अमृता कुमारी। क्या होगा सर? देखो जो फाइलेरिया नाम का रोग है, फाइलेरिसिस होगा इससे क्या? जब निमेटोडा, जब गोल कृमि, गोल कृमि जिसे एस्के हेलमिन्थीस के नाम से भी जानते हैं, तो यह देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखो ना क्या कहता है अजी, देखो ना क्या कहता है मेरे लाडलों कि एथलीट फुट किससे होता है। अब मेरे लाडलों के लिए, मेरे जिगर के टुकड़ों के लिए कोई सवाल है, इसको उठा के पटको, इसकी हत्या कर दो, इस सवाल की हत्या कर दो, बिल्कुल हत्या होनी चाहिए इस सवाल की। और सेशन लाइक भी तो होना चाहिए। अब मेरे लाडलों लाइक कहां गया सेशन का? तो जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि क्या एथलीट फुट बीमारी है, किसकी बीमारी है एथलीट फुट? जरा मुझे बताओ इसका उत्तर क्या होगा सर? याद रखोगे जो एथलीट फुट बीमारी है यह किससे होती है? तो यह होती है प्रोटोजोआ से। अब भैया क्या नहीं, प्रोटोजोआ नहीं भैया, भैया भैया कहां गया? फफूंद से, कवक से, कवक से भैया क्या? तो गंजा दमाद खाए फ्रूट, गंजा दमाद खाए फ्रूट, ट्रिक याद रखना और इससे आप यह रोग देख लोगे। नेक्स्ट सवाल देखो क्या कहता है कि निम्नलिखित प्रति सूक्ष्म औषधियों में से निम्नलिखित में से कौन सी क्षमा और कुष्ठ रोग दोनों की चिकित्सा के लिए उपयुक्त है। मैं भैया क्या कह रहा है, टीबी और कोढ़ में कौन सी दवा लगती है? तो याद रखोगे स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन जो कि पहली एंटीबायोटिक थी, क्या थी मेरे लाडलो? तो पहली एंटीबायोटिक थी जो कि स्ट्रेप्टोमाइसिन थी। नेक्स्ट आ जाओ कि बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह कौन सा है? भैया प्रोटीन की कमी हो रही है, प्रोटीन दिक्कत दे रहा है मेरे लाडलो, और जब प्रोटीन दिक्कत देगा आपकी बॉडी के अंदर प्रोटीन की कमी कर दी गई तो एक रोग हो जाएगा जिसका नाम है क्या? जिसका नाम है मैरास्मस। मैरास्मस के साथ साथ एक रोग और याद रखना क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर और मैरास्मस प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है, इस बात को याद रखोगे, जिसे कुपोषण के नाम से भी जानते हैं, इस बात को याद रखोगे। भैया पेलाग्रा किससे होता है? यह नियासिन की कमी से होता है। रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होगा और बेरी बेरी विटामिन B1 की कमी से होगा। निम्नलिखित सेट में से सारी विषाणु जनित बीमारियां कौन सी है? अब माई सीएमडी शिप्रा, कहां गई मेरी सीएमडी शिप्रा? आ जाओ, तुम्हारी जरूरत है इस सवाल में। तो शिप्रा जी क्या कहती हैं, जो माई सीएमडी शिप्रा है, कि कौन कौन सा रोग है जो किससे, जो वायरल डिजीज है? भैया टीबी, टीबी तो पहले ही बैक्टीरिया से हो जाएगा। मम्प्स, रैबिज, हर्पीज हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। कैंसर हटाई दो, छोटी माता कैंसर हटाई दो, तो भैया हटाई दो, हटाई दो, और सही आंसर ऑप्शन नंबर 2 लगाई दो। भैया क्या कह रहा है, option 2 is the correct for this question. बोलो हाँ या ना? अब बोल दो, अब मेरे जिगर के टुकड़ों, मेरे छल्लों, अब बोल दो, बोल दो भैया कि एलर्जी के कारण कौन सी बीमारी होती है। मेरे लाडलो याद रखो क्या कि what disease is caused by the allergy. Allergy से कौन सा रोग होता है भैया? एलर्जी, एलर्जी, एलर्जी से क्या, तो धूल कणों की एलर्जी हो सकती है, किसी भी चीज की एलर्जी हो सकती है। और एलर्जी कौन डिपेंड करता है, तो एलर्जी डेवलप करता है कौन, तो एलर्जी डेवलप करता है आपकी बॉडी के अंदर फंगस। अब फंगस कौन सा होगा भैया, तो फंगस से रोग यहां पर देखने को मिल रहा है कि गंजा दमाद का दमा, दमा से हो जाएगा। अस्थमा यह बिल्कुल सही रोग है। कॉलरा जीवाणु से, डायबिटीज किससे, तो शरीर के अंदर ग्लूकोज का लेवल बढ़ने से डायबिटीज। और रिंग वॉर्म फिर से बता दिया भैया क्या, गोल कृमि है ना, दाद खाद खुजली, बोलो हाँ या ना? अब बोल दो। Good afternoon sir, Deepti, Soni, Gudiya, लाडली बिटिया, बहुत शानदार। नेक्स्ट आ जाओ कि पैथोजन जो समान जुकाम के लिए उत्तरदायी हैं। भैया ऐसे पैथोजन जो समान जुकाम के लिए होंगे। सर देखो ऑर्थोमिक्सो, ऑर्थोमिक्सो कौन सा होगा? ऑर्थो है बोन के लिए, तो बोन्स के लिए हो जाएगा ऑर्थोमिक्सो। भैया ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया हो जाएगा ब्लड के लिए। भैया रेनो, राइनो को देखते हैं अभी। पोलियो, पोलियो है पोलियो के लिए। अब यहां पे क्या कॉमन कोल्ड ना, ये कॉमन कोल्ड है, हड्डियों में कॉमन कोल्ड होता है? नहीं सर। सर क्या ब्लड में कॉमन कोल्ड होता है? नहीं सर। क्या पोलियो में होता है कॉमन कोल्ड? नहीं सर। तो एक ही जवाब बचा sir, rhinovirus is the correct answer for this option. बोलो हाँ या ना? अब बोल दो हाँ या ना, अब बोल दो।
अब बोलो हाँ, कमेंट में सर करो हाँ, है ना, ऐसे ही सुर में, सुर में हाँ, है ना, ऐसे ही तो होना चाहिए कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग का कारण जीवाणु नहीं होता? Which of the following is not caused by the bacteria? कि बैक्टीरिया से होने वाला रोग कौन सा नहीं है? मेरे लाडलो इसका जवाब दे दो कि बैक्टीरिया से कौन सा रोग नहीं होता। अब पंडित का टीका न्यू है तो भैया क्या प्लेग हो गया, डिप्थीरिया हो गया, तपेदिक हो गया, निमोनिया हो गया, काली खांसी हो गया, कोढ़ हो गया, टाइफाइड हो गया, टिटनेस हो गया, हैजा हो गया, इन सबको हटा दो तो कौन सा रोग? तो एड्स रोग जो है वह किससे होता है? तो आपको पता है HIV virus, जो कि किस फैमिली का है? जो कि रेट्रो फैमिली का है, जो आपकी बॉडी के अंदर एंटर करेगा, लिम्फोसाइट को प्रभावित करेगा। लिम्फोसाइट क्या है? सबसे छोटी WBC है, यह क्या करती है? तो बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम को डेवलप करती है। बोलो हाँ या ना? अब बोल दो, अरे बिल्कुल हाँ। नेक्स्ट कि ब्लू बेबी नामक प्रदूषक कारिता बीमारी पीने वाले जल में निम्नलिखित में से किसके अधिक विद्यमान होने के कारण होती है? भैया ब्लू बेबी कैसे होता है बताओ, बताओ। अब बेबी को बेस पसंद है पर ब्लू बेबी को कैसा केस पसंद है? तो देखो ब्लू बेबी किससे होता है? तो अगर आपकी बॉडी के अंदर किसकी मात्रा ज्यादा हो, नाइट्रेट की मात्रा ज्यादा हो गई भैया, फ्लोराइड की मात्रा ज्यादा तो फ्लोरोसिस हो जाएगा ना भैया। अगर आर्सेनिक की मात्रा ज्यादा होती है तो क्या हो जाएगा? तो व्हाइट फुट और ब्लैक फुट हो जाएगा ना। यहां क्या पूछ रहा है? ब्लू बेबी पूछ रहा है और नाइट्रेट यहां पे सही आंसर हो जाएगा। बोलो हाँ या ना? अब बोल दो, अब बोल दो हाँ या ना? बिल्कुल हाँ या, बिल्कुल हाँ भैया। आ जाओ, आ जाओ, कुछ बातें करते हैं तुमसे, है ना, कुछ बातें करते हैं। ये जो PDF है आपको कमेंट बॉक्स में दे दी जाएगी, है ना। आ जाओ कुछ बातें करते हैं। आपको अपने ऐसे फोन में ऐसे ना अड्डा 24/7 सर आपको क्या, आपको देखने को मिल जाएगा अड्डा 24/7। आप अड्डा 24/7 पे जाओगे और आपको एक एकदम बेहतरीन सा क्या ऐसे खुल के आएगा जहां पे आपको बहुत सारे क्या भैया चीजें मिल जाएंगी। ऑल कोर्सेज में जाना है, स्टेट एग्जाम में जाना है, आपको बिहार स्टेट एग्जाम में जाना है। कहां पे भैया? बिहार स्टेट एग्जाम में। और बिहार के लिए सर देखो झारखंड सीजीएल पेपर 1 की आपकी वैकेंसी के लिए हमने बैच लॉन्च कर दिया है। हमने मद्य निषेध, ये दो बैचेस आपके सामने हैं। सर सबसे पहले अगर बात की जाए सर बिहार मद्य निषेध की ये बैच है, याद रखेंगे। और आपको क्या, आपको इसमें एनरोल करना है क्योंकि बैच 18 शुरू है। कैसे एनरोल करोगे? आपको अपनी मेल आईडी डालनी होगी जो कि आपकी क्या a@g.com कुछ भी डाल दो, लेकिन आपको कूपन कोड बड़े ध्यान से एंटर करना होगा जो Y386 होगा। इसे कर देना है आपको अप्लाई। और जैसे आप इसे अप्लाई करोगे तो आपकी यह बैच क्या, तो आपको यह बैच कितने में मिल जाएगी? तो यह बैच आपको 827 रुपए मिल जाएगी। क्या करते ही, तो कोड Y386 लगाते ही। और यह बिहार मद्य निषेध की वैकेंसी 27 फरवरी को इसका एग्जाम है और बहुत ही जल्दी वैकेंसी क्लियर होगी, आपकी गवर्नमेंट जॉब हो जाएगी।
तो बस आज ही जाओ, इस बैच को परचेस करो। Y386, इस कोड को नहीं भूलेंगे, फिर से कोड याद रखो Y386, और आप क्या 77 यानी 80% तक का डिस्काउंट ले सकते हो। और साथ साथ अड्डा के स्टोर से खरीदोगे तो आपके कॉइन्स को भी आप रिडीम कर पाओगे। तो आज की क्लास को यहीं पे रोकते हैं। Till then God bless you all. जय हिंद। हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें।